बिहार में चढ़ते पारे के साथ बच्चों की बीमार होने की घटनाएं बढ़ती जा रही हैं। 42 से 44 डिग्री टेम्परेचर तक चला जा रहा है। मुजफ्फरपुर में इस वक्त हम मौजूद हैं बच्चों के सबसे बड़े अस्पताल केजरीवाल में, जिसके ओपीडी में अभी हम मौजूद है और आप देख सकते हैं किस प्रकार से छोटे छोटे बच्चे बीमार होकर आ रहे हैं। छोटे बच्चे ज़्यादातर जो है वायरल फीवर और जो बीमारियां हैं अभी की गर्मी को लेकर उससे बीमार हैं और लगभग प्रतिदिन 700 से 800 बच्चे ओपीडी में आ रहे हैं और लगातार बच्चों के आने का सिलसिला जारी है। बढ़ती गर्मी के कारण बच्चे अत्यधिक बीमार पड़ रहे हैं, जिसे लेकर हमने बात की प्रख्यात शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर चैतन्य कुमार से। उन्होंने बताया कि बच्चों को इस वक्त पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिलाएं और उनकी खास देखभाल करें। साथ ही उन्होंने कहा कि बच्चों को आइसक्रीम या ठंडी चीज़ें बिल्कुल ना खिलाएं। तो उन्होंने पूरे बचाव को लेकर क्या कुछ कहा है, पहले वो आपको सुनाते हैं।
देखिए, आइसक्रीम किसी भी मौसम में हमेशा से बच्चों के लिए बिल्कुल भी है सो हानिकारक ही है वो, चाहे वो गर्मी का मौसम हो या फिर नॉर्मल भी अगर हो रहा है, अगर टेम्परेचर है या ठंड का मौसम, हमेशा वो हानिकारक ही है, क्योंकि इतना जो है शरीर बर्दाश्त नहीं कर पाता है इतनी ठंड को, है ना। जो आइसक्रीम होता है एक तो वो काफ़ी ठंड होता है, जिसके कारण टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम्स हो गई, फैरेंजाइटिस हो सकता है, लैरिंजाइटिस है, बहुत से प्रॉब्लम्स है। प्लस जो सीजनल जिनको अस्थमा का प्रॉब्लम है, ऐसे बच्चों ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, इस सब के केसेस जो है उनको एग्रावेट कर देता है ये सब चीज़ें। इसलिए इनसे हमेशा दूर रखें बच्चों को, कभी भी आइसक्रीम की जरूरत नहीं होती है बच्चों को और देनी भी नहीं चाहिए, बिल्कुल इसको नेग्लेक्ट करें। ये अभी जो है इस सीज़न में है टेम्परेचर बहुत ज़्यादा चला जा रहा है, टेम्परेचर कल 43 डिग्री सेल्सियस यहाँ का रिकॉर्ड किया गया है। इसके कारण जो है सबसे जो केसेस जा रहे हैं मैक्सिमम वो सब फीवर के हैं, मीन्स हाइपर पायरेक्सिया बोलते हैं हम लोग, जो बहुत हाई फीवर 103 104 डिग्री जैसे बुखार वाले जो बच्चे हैं इनकी अभी संख्या बहुत ज़्यादा है, जो जनरली है सो दवा देने के बाद भी कंट्रोल नहीं हो रहा है। ऐसे नवजात बच्चों से लेकर बड़ों बच्चों तक में ऐसा जो है केसेस देखे जा रहे हैं, फीवर्स नहीं डाउन हो रहा है उनका, है ना। और दूसरे केसेस जो है कि जॉन्डिस के भी काफ़ी केसेस अभी यहाँ हमारे पास आ रहे हैं, स्किन इन्फेक्शंस के भी काफ़ी केसेस है, टाइफाइड के केसेस अभी ज़्यादा आ रहे हैं। बाकी जो है ये सब थोड़ा जो है इस सीज़न के कारण जो है इन सब के जो है स्पाइक्स इन सब केसेस के थोड़ा हाई अभी है।
दूसरी तरफ AES वगैरह का भी खतरा है वहीं।
देखिए, हाँ, AES का बिल्कुल, AES का जो है वो खतरा यहाँ मुजफ्फरपुर इस सब इलाकों में तो रहता ही है, हर साल रहता है, और खासकर इस सीज़न में जहाँ टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा जब हो जाती है और ह्यूमिडिटी भी जब ज़्यादा हो जाती है, आर्द्रता जिसको बोलते हैं, वो जब ज़्यादा रहती है तो इन सब की केसेस भी आते हैं। तो अभी ऐसा कुछ हम लोग का ऐसा प्रकोप नहीं दिख रहा बहुत ज़्यादा, लेकिन फिर भी कुछ केसेस इक्का दुक्का केसेस जो है आ रहे हैं, है ना।
केजरीवाल में रोजाना कितने मरीज लगभग आ जाते होंगे यहाँ पे?
अभी ऐसे केसेस तो जैसे OPD में तो बहुत पेशेंट्स है, लेकिन अभी ऐसे AES का जो है ऐसे कोई अभी केस नहीं है।
नहीं, नॉर्मल बीमारी को लेकर जो गर्मी से होते हैं।
हाँ, नॉर्मल मतलब अभी जैसे आज के ही दिन जो है अभी टोटल अभी जो है कम से कम 25 पेशेंट जो आए हैं ये हाई फीवर के लेकर के आए हैं, हाई फीवर के साथ है। जॉन्डिस के भी 5-7 केसेस अभी तक आ चुके हैं और बहुत एडमिट भी है। और जो रूटीन सर्दी खांसी है ये तो है ही, जो रेगुलर सीजन जो 20 मतलब है 12 महीने जो बीमारी चलते रहती है वो तो रहती है। उनके अलावा जो है कुछ स्पाइक्स जो है इन सब की ज़्यादा दिख रही है, हाइपरपायरेक्सिया की, टाइफाइड की और जॉन्डिस की।
बचाव के लिए क्या?
बच्चों के लिए क्या कुछ बचाव के लिए कहेंगे?
हाँ, बचाव यही है कि सबसे पहले तो जो है कि जब बहुत ज़्यादा जब पीक धूप रहता है उस समय बिल्कुल बच्चे को नहीं निकाले। अगर बहुत मजबूरी में निकालना भी पड़ा तो इस तरह से निकाले कि पूरा उनका सर ढका हो, है ना। और ये चेक करते रहे, उनका टेम्परेचर चेक करते रहे बीच बीच में, है ना। कभी भी ऐसा लगे कि बुखार लग रहा है या देह हाथ गर्म हो रहा है तो पानी से है सो उनको पोंछ के रखना है। और अगर घर पे भी अगर बच्चे को अगर रख रहे हैं तो इस तरह टेम्परेचर को कंट्रोल करके रखें कि बच्चे को जो है ज़्यादा सी गर्मी नहीं लगे। और कभी भी ऐसा लगता है कि बुखार है तुरंत बुखार की दवा दे, देह हाथ पानी से पोंछे, और कुछ भी दिक्कत लगता है तो तुरंत संपर्क करें चिकित्सक से।
ठीक।
तो जैसा कि आपने सुना है कि डॉक्टर चैतन्य कुमार ने बढ़ती गर्मी से बच्चे जो बीमार हो रहे हैं उनके बचाव के लिए क्या कुछ जानकारी दी है। हमें लगता है कि ये जानकारी आपके लिए बेहद लाभदायक होंगे। आप उनकी बातों पर ध्यान रखें और अपने बच्चों का खास ख्याल रखें जिससे गर्मी में बच्चे बीमार ना हो। मुजफ्फरपुर से Navbharat Times ऑनलाइन के लिए मैं संदीप कुमार।